कुछ है?] को आफ देख रहे हैं अपना साकर चैनल तो दोस्तों आज हम बात करेंगे फुटकेर क्रीम के बारे में जो फट्रोलीयो के लिए सब्सक्राइब करते थे तौन देखी है आता और अगर वीडियो को पूरा देखे लास्ट तक देखे और अगर वीडियो पसंद तो उसे लाइक कीजिए और सब्सक्रेब करना ना भूले तो दोस्तों वीडियो को स्टार करते हैं तो देखिए यह वाश्ट्रो लेप का फूट केर क्रीम है यह देख सकते हैं यह देखिए फॉर हीलिंग और ड्राय एंड डेमेज और क्रैक फीट यानि कि आपके जो पैर की हील है वो ड्राय है डेमेज है या क्रैक है तो इसके लिए यह देखिए फटी एडियो के लिए आई रोधी कूपा है तो यह पॉस्ट्रो लेप की कंपनी इसे बनाती है तो यह आप देख सकते है फॉर एक्स्टरनल यूज करना इसे यह बीफॉर और आप्टर यानि कि देखिए इसमें दिया हुआ है तो देखिए यह कंपोजिशन इच इन हंड्रेड ग्राम कंटेंट इंग्रेडियन नीम नीम इन लेटिन नेम है इसका नीम का एज्रेडेश्टा इंडिका और यह देखिए मंजिस्ता रुब्या कोड़ोफोलिया एलो विरा यानि एलो बार देखिए और जटामांसी नेर्डोटाइस चीज एंड जटामांसी एंड देखिए देरू हरिद्रा यह जो सारी चीज़े दोनों नेम में दिया हुआ है कंपोजिशन इंग्रेडिन का नाम है और लेटिन नेम है तो यह जो चीज़े यह रिपेरिंग के लिए यानिके आपके जो पेरों में जो तकलिब है उसके लिए देखिए यहलिंग मोईश्यराजिंग एंड डॉन ग्रेशी एंड सुधिंग यह जो प्रॉब्लम है इसके लिए ओस्टो लेप कंपनी का यह फूट केर क्रीम है तो इसको यानिकिया सर्दियों में जो पानी में पेर रहने में होमें जाती है चुरों की जिसके हिसाब से यह देख सकते हैं कि इसका जो कमप्रशीशन है कि जंसे दीखिए इसको एंप लाइं के लिए की कैसे अप्ला करें पर यह देखिए इसमें लिखा हुआ पर ओर पोती जावाज क है अवाम है गार ऑर grille पम्यट खाले, वैंग ढीन हे पार, अधिय रबे लयूजिड आपकर के अना अनुण स युन जान आए और पार, भी sizesु है . उलीज़िये में तेज़ग शद्टाब आवतिश ऑंग once and after bathing and once before the bed time तो आपको इसे ऐपका जो पैर है इसको वस करने के बाद clean करने के बाद इसको यूज करना है और इसको यानि के दो time लगाना है after bathing के यानि कि नाने il Meos अठभ से बाद में लगाना है और भेट के time सोने के time पर पयर को clean करके wash करके उसके बार लगाना है like warm water के साथ यानि कि आपको भून भूने पानी में पयर को wash करने के बाद इसको cream को लगाना है यह देखिए लिखा उओ लजा या तो इसको आपको जो पयर की तक्लिब है इसके लिए यह सब जो दिता हुओ है इसके हिसाब से आप यूज़ करेंगे तो आपकी जो समझा है जो पैर की हिल की ओप प्रॉब्लम दूर आजाएगा डेमेज और क्रेक और ट्राय जो यानि के आपकी फटी हुई एडी का जो प्रॉब्लम है वह दूर हो जाएगा तो दोस्तों अगर यह वीडियो पसंद आता है अपको तो उसे लाइक किजिए सेर किजिए और सबस्क्राइब को न न भूले तैंक्यू दोस्तों